Hello guys, welcome back to my new video. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आप कोई ई कॉमर्स वेबसाइट से Cashkaro के थ्रू आपने कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया था और Cashkaro में उस प्रोडक्ट का जो कमीशन है वो ऐड नहीं हुआ है, तो कैसे ऐड करवाएंगे, क्या-क्या प्रोसेस करना होगा, कैसे ऐड होगा, पूरा डिटेल मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसके लिए सबसे पहले Cashkaro एप्लीकेशन ओपन करते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर Cashkaro एप्लीकेशन ओपन कर लिए हैं गाइज। देख सकते हैं आपको इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। सबसे नीचे में आपको पांच ऑप्शन दिखाई दे रहा है। पहला ऑप्शन होम है, रिफर एंड अर्न, और उसके बाद आपका वॉलेट में कितना अमाउंट है वो दिखाई देगा। उसके बाद फोर्थ नंबर में है मिसिंग, कैशबैक मिसिंग का ऑप्शन फोर्थ नंबर में है। कैशबैक मिसिंग पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए did you shop, आपको यस पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए कौन सा वेबसाइट से आपने ऑर्डर किया था। मैंने अमेजोन से ऑर्डर किया था वो प्रोडक्ट, अमेजोन पे क्लिक करते हैं गाइज। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपने ऑर्डर कब किया था, जो भी डेट में आपने ऑर्डर किया था वो डेट सेलेक्ट करेंगे। मैं तीन अप्रैल को ऑर्डर किया था, तीन यहाँ सेलेक्ट किए। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए इंटर ऑर्डर आईडी, अब वो प्रोडक्ट का ऑर्डर आईडी यहाँ पे फिल करना है जिसका कमीशन आपका ऐड नहीं हुआ है Cashkaro में। अमेजोन का my order section में आ गए हैं गाइज। और गाइज यहाँ पर देखिए ये प्रोडक्ट है जिसका कमीशन ऐड नहीं हुआ है, इस प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे और इसका ऑर्डर आईडी कॉपी करेंगे। आपको ऑर्डर आईडी फाइंड नहीं करना आ रहा है तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं, यहाँ व्यू ऑर्डर डिटेल्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको ऑर्डर आईडी दिख जाएगा। देख लीजिए यही ऑर्डर आईडी है, देख सकते हैं। ये ऑर्डर आईडी को आपको कॉपी करना है गाइज। चलिए यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करके और Cashkaro एप्लीकेशन में जाते हैं और यहाँ पर मैं ऑर्डर आईडी को पेस्ट कर देता हूँ। अब कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद अब अमाउंट भी फिल करना है गाइज। यहाँ पे से अमाउंट भी देख लीजिए, चार सौ उनचास रुपये का है ये प्रोडक्ट, तो चार सौ उनचास यहाँ पे फिल कर लिए। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करते हैं। सो गाइज इतना प्रोसेस करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए मेरा जो कंप्लेन है वो आ, यहाँ पे ऐड हो चुका है और यहाँ पर रेजुलेशन का डेट यहाँ पे दिया है पाँच अप्रैल 2024, यानी पाँच अप्रैल तक आपका जो अपडेट है वो आ जाएगा। यदि आप Cashkaro के थ्रू शॉपिंग किया था तो ऐड हो जाएगा आपका बैलेंस, और यदि आपने Cashkaro के थ्रू नहीं किया था तो यहाँ पे ऐड नहीं होगा। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.